हरे कृष्णा मेरी चैनल में आप सभी का स्वागत है तो आज का मेरा वीडियो है कपूर क्यों जलाना चाहिए क्यों जलाया जाता है कपूर अक्सर हम पूजा करते हैं तो कपूर जलाते हैं पर क्या हम ये जानते है कि कपूर क्यों जलाना चाहिए और बेल आइकन में जरूर प्रस किजियेगा जिसे कि मैं ऐसी वीडियो लाती रहूंगी तो आप तक पहुंच सकें तो वीडियो सुरू करते हैं हिंदु धर्म में देवी देवताओं की पूजा करते समय बहुत सी समगरी का प्रियोग किया जाता है हर समगरी का अपना ये कलग महत्त होता है इसी तरह से पूजा में आरती करके घर घी करते समय घी के दीपक के साथ में कपूर भी अवस्य जलाया जाता है धार्मिक कारियों में आर्ती करते समय कपूर जलाने का बिसेश महत्तु माना जाता है हवन की अगनियादी प्रजिलित करने में भी कपूर का ही प्रयोग किया जाता है धार्मिक मानिता है कि इससे देवी देवता प्रिशन होते हैं वास्तु में भी कपूर जलाने का विसेश महत्त बताया गया है वास्तु सास्त के अनुसार घर में कपूर जलाने से नाकारत्मक्ता कनास होता है जिससे घर में कुछ सहाली आती है क्या आपको पता है कि कपूर के समय पूजा की इस समय कपूर जलाने का इतना महत्य क्यों माना गिया है तो जानते हैं इसके पीछे का अधात्मिक कारण घर में कपूर जलाने से घर और आसपास के वातवरण की सारी नाकरत मक्ता उर्जा दूर हो जाती है और शाकारात्मा कूर्जा का संचार होने लगता है जिसे घर में खुसहाली बनी रहती है मानेता है कि घर में प्रदिन उपले पर कपूर जला कर दिखाने से घर में बुरी शक्तियों का आगमन नहीं होता और बुरी नजर से बचाव होता है स्रास्तों के अनुसार घर में यदि पित्रदोस और देवदोस को सांध करना है तो कपूर जलाना चाहिए इससे देवी देवता प्रिशन होते हैं रात को सोते समय यदि सयनकक्ष और पूरे घर में कपूर जलाने से घर का वातावरण सांध रहता है इसका वैग्यानिक कारण कपूर जलाने के कई तरह के वैक्टीरिया नश्ट हो जाते है माना जाता है कि कपूर जलाने से वाई मंडल सुद्ध होता है इस तरह से आप यदि अपने घर में कपूर जलाते हैं तो कई हानिकारक वेक्टिरिया के संपर्ख से आने से बच सकते हैं, इसे बीमारियों से भी बचा जा सकता है, कपूर जलाने के वाता वरण में एक सौनी खुजबू बिखर जाती जिसे मानसिक्सान्ति का अनुभा होता है, इसके अलावा भी कफ मानस्पेसियों में खिचाओ गर्दन में दर्द, अर्थ राइटिंग, आदी बीमारियों से राहत दिलाने में कपूर कारगर होता है, कपूर के तेल का प्रियोग बहुत ही लापदायक माना गया है तो फ्रेंड्स जदी मेरा वीडियो आपको पसंद आया है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट से जरूर कीजिएगा, आपका धन्यवाद